नमस्ते दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel पर। आज हम आपको एक रोमांचक कहानी सुनाएंगे जो आपकी उत्सुकता की हदों को पार करेगी। तो बैठिए, दिल थाम कर और मजे करने के लिए तैयार रहिए। दोस्तों, कभी-कभी तकनीक हमारे लिए वरदान बन जाती है और कभी-कभी अभिशाप। आज की कहानी उन्हीं अंधेरे कोनों में से एक झलक दिखाती है जो इंटरनेट की गहराई में छिपे होते हैं। अनिरुद्ध, एक युवा कॉलेज छात्र, इंटरनेट की गहराइयों में खो जाने का शौकीन था। उसे अजीबोगरीब वेबसाइट्स और छिपे हुए फॉर्मों में घंटों बिताना पसंद था। एक रात वह एक अजीब सी वेबसाइट पर पहुंच गया जिसका नाम था the shadows. Website का डिजाइन बेहद साधारण था, सिर्फ एक काले बैकग्राउंड पर सफेद अक्षरों में लिखा था, प्रवेश करें, अपने सबसे बुरे डर का सामना करें। अनिरुद्ध को थोड़ी देर हिचकिचाहट हुई, लेकिन जिज्ञासा उसे जीत गई। उसने एंटर दबाया। पल भर में स्क्रीन पर एक खाली चैट बॉक्स खुल गया। अनिरुद्ध ने अनजाने में टाइप किया, यहां कौन है? जवाब तुरंत आया, मैं हूं जो आपसे सबसे ज्यादा डरते हैं। अनिरुद्ध का दिल दहल गया। उसने जल्दी से टाइप किया, मैं किसी चीज से नहीं डरता। जवाब आया, आप झूठ बोल रहे हैं, हम सब डरते हैं। आप अपने सबसे बुरे डर को जानना चाहते हैं? अनिरुद्ध ने हिचकिचाते हुए टाइप किया, हां। जवाब आया, आप अकेले मरेंगे। अनिरुद्ध ने हंसने की कोशिश की, लेकिन उसकी हंसी कांप गई। उसने चैट को बंद कर दिया और कंप्यूटर बंद कर दिया, लेकिन अजीब सी बेचैनी उसका पीछा नहीं छोड़ रही थी। कुछ दिन बाद अनिरुद्ध को एक अज्ञात नंबर से कॉल आया। फोन उठाते ही उसने सुना, आप अकेले मरेंगे। अनिरुद्ध ने डर के मारे फोन रख दिया। उसने पुलिस को सूचना दी, लेकिन कोई सबूत न होने के कारण वे कुछ नहीं कर सके। अगले कुछ दिनों में अनिरुद्ध को हर जगह यही संदेश मिलने लगा, अनाम ईमेल, नोट्स, यहां तक कि सड़क पर लिखे हुए। हर बार ये शब्द उसके दिल में दहशत पैदा कर देते थे। एक रात अनिरुद्ध घर से लौट रहा था। रास्ते में अचानक बिजली चली गई और सड़क अंधकारमय हो गई। तभी उसे किसी की सांस लेने की आवाज सुनाई दी। उसने घबराकर चारों ओर देखा, लेकिन कुछ नहीं दिखा। अचानक एक ठंडा हाथ उसके कंधे पर पड़ा। अनिरुद्ध चीखने लगा और भागने की कोशिश की, लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ। एक गहरी आवाज उसके कान में फुसफुसाई, आप अकेले मरेंगे। अगले दिन अनिरुद्ध को मृत पाया गया। पुलिस को कोई सुराग नहीं मिला। वेबसाइट the shadows गायब हो गई थी। तो दोस्तों, याद रखिए, इंटरनेट की दुनिया में भी सावधानी बरतें। कभी-कभी जिज्ञासा आपको ऐसी जगहों पर ले जा सकती है जहां से वापसी मुश्किल हो जाती है। तो कैसी लगी यह कहानी? कृपया हमें अपनी राय और अनुभव कमेंट्स में साझा करें। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें और बेल आइकन को दबाकर हमारे नए वीडियो की जानकारी प्राप्त करें।